Lay, lie, lain, laid, lied. ओफो, इतने सारे कंफ्यूजिंग वर्ड्स। इन वर्ड्स को तो देखकर ऐसा लगता है कि इनकी मीनिंग एक ही है और समटाइम्स इनका प्रोनाउंसिएशन भी एक जैसा ही लगता है। हेलो दोस्तों, welcome once again to my channel I know आप सभी को इन कंफ्यूजिंग वर्ड्स के बारे में जानना है, आखिर इन वर्ड्स को हम किस प्रकार याद रखें और कहाँ पर कौन सा वर्ड यूज़ होना है, ये भी कंफ्यूजन्स बनी रहती है। तो जी आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं, आपने बिल्कुल सही वीडियो को क्लिक किया है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी इन सभी कंफ्यूजिंग वर्ड्स के बारे में, किस प्रकार से इन्हें हम प्रोनाउंस करें, इनकी मीनिंग क्या होती है और इन्हें सेंटेंसेस में कैसे यूज़ किया जाता है। तो जी चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं ये कहना चाहूँगी, यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और हाँ, इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। स्टार्ट करते हैं। माय डियर फ्रेंड्स, अब आप सभी को यहाँ पर वीडियो स्किप नहीं करना है, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहला वर्ड हम लेते हैं L A Y, it is lay. इसे हम प्रोनाउंस करेंगे ले। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इस ले वर्ड से कंफ्यूजन क्यों क्रिएट होती है। देखिए, ले ये जो वर्ड है यहाँ पर, इसे कई अर्थों में यूज़ किया जाता है, लेकिन मैं यहाँ पर आपको कुछ फेमस, कुछ प्रसिद्ध अर्थों के बारे में ही बताऊंगी। तो जी यहाँ पर ले का जो सबसे पहला अर्थ है वो है टू प्लेस समथिंग, यानी किसी चीज़ को कहीं पर रखना, ठीक है। इसके अलावा इसे यूज़ किया जाता है to lay the eggs by hen, यानी अंडे देना। जब मुर्गी अंडे देती है तो उसे भी यहाँ पर इंग्लिश में कहने के लिए ले यूज़ किया जाता है, ठीक है। इसके अलावा इसकी एक मीनिंग और होती है, ले मीन्स लिटाना, किसी को लिटा देना, है ना। ज़मीन पर यदि हम किसी को लिटा रहे हैं, बैठा रहे हैं, तो उसके लिए भी आप ले वर्ड का यूज़ करते हैं। अब जो कन्फ्यूजन्स क्रिएट होती हैं वो इस वजह से भी क्योंकि ले यहाँ पर एक वर्ब होती है जिसकी फोर फॉर्म्स होती हैं। Number one lay, number two laid, number three laid and number four laying. यहाँ पर जो आप ले वर्ड देख रहे हैं इसे प्रेजेंट फॉर्म कहा जाता है, जिसे आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी बोलते हैं। सेकेंड फॉर्म होती है आपकी पास्ट फॉर्म लेड। सेम इसी स्पेलिंग के साथ और प्रोनाउंसिएशन के साथ इसकी थर्ड फॉर्म होती है लेड, जिसे हम पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म कहते हैं। और लास्ट में है फोर्थ फॉर्म यानी कि आईएनजी फॉर्म, जिसे प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म भी कहा जाता है, और वो है लेइंग, यानी ले वर्ड के आगे आईएनजी लगा दिया जाता है। तो जी इस तरह से हमारे पास ये फोर वर्ड्स हैं जो कि ले से ही रिलेट करते हैं, यानी ले से ही रिलेटेड हैं। ले एक वर्ब होती है जिसकी ये फोर फॉर्म्स होती हैं जिन्हें सेंटेंसेस में टेंसेस के अकॉर्डिंग यूज़ कर लिया जाता है। अब आपको यहाँ पर बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, बस इतना याद रखना है कि यदि आपको बताए गए अर्थों के अकॉर्डिंग इस वर्ड को यूज़ करना है तब आप वहाँ पर ले इस वर्ब की इन चारों फॉर्म्स का यूज़ कर सकते हैं। आइए अब देख लेते हैं कुछ सेंटेंसेस जिनमें मैंने ले इस वर्ब का यूज़ किया है। तो जी एग्जाम्पल्स में सबसे पहला सेंटेंस है, I laid the woollen clothes in the cupboard. अब देखिए, यहाँ पर हम किसी वस्तु को रखने की बात कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर ले वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज़ किया गया है, ठीक है, जो कि है laid. I laid the woollen clothes in cupboard, यानी कि मैंने अलमीरा में ऊनी कपड़े रखे। आई होप दोस्तों आप सभी को ये सेंटेंस ज़रूर समझ में आया होगा। चलिए फिर से ले वर्ड का यूज़ करते हैं सेंटेंस में। तो जी सेंटेंस आपके सामने है, lay the books carefully on the table. यहाँ पर इस सेंटेंस का मतलब है किताबों को टेबल पर ध्यान से रखें। अब देखिए इस सेंटेंस में भी मैंने रखने के अर्थ में ले इस वर्ड का यूज़ किया है, ठीक है। माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि हम इस ले वर्ड को किन्हीं अन्य अर्थों में भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपको कहना है कि उसकी मुर्गी ने दो अंडे दिए, तो आप सिंपली इस वर्ड को यूज़ करेंगे कुछ इस तरह से, her hen laid the two eggs. तो इस तरह से आप ले वर्ड को डिफरेंट मीनिंग्स में यूज़ कर सकते हैं। आपको पता होना चाहिए कि सेंटेंस का कॉन्टेक्स्ट क्या है, तो इस तरह से आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे। और लास्ट में मैं यही कहूँगी कि ले ये एक वर्ब होती है जिसकी आप चार फॉर्म्स का यूज़ करते हैं सेंटेंसेस में टेंसेस के अकॉर्डिंग। सो आई होप दोस्तों यहाँ तक आपके समझ में आ गया होगा किस प्रकार से हम ले वर्ड का यूज़ करते हैं और इससे रिलेटेड वर्ड्स भी कहाँ कहाँ पर यूज़ किए जाते हैं। आइए अब देख लेते हैं नेक्स्ट वर्ड जो कि बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग रहता है। ये वर्ड है लाई, स्पेलिंग होती है एल आई ई। यहाँ पर दोस्तों हम लाई वर्ड की जो मीनिंग की बात करेंगे वो कुछ इस तरह से है, to sit and lie back in a comfortable way, यानी कि आरामदायक स्थिति में बैठना या लेटना। जब हम बात करते हैं आरामदायक स्थिति में बैठने या लेटने की, तब हम वहां पर लाई वर्ड का ही यूज करेंगे। मैं आपको बता दूं, लाई वर्ड यहां पर एक वर्ब होती है जिसकी फोर फॉर्म्स होती हैं। पहली लाई, सेम स्पेलिंग के साथ, दूसरी ले, स्पेलिंग हो जाएगी एल ए वाई, तीसरी lain, L A I N, ये इसकी तीसरी फॉर्म है, और चौथी फॉर्म हो जाएगी लाइंग, स्पेलिंग हो जाएगी एल वाई आई एन जी, ठीक है, यानी एल वाई के आगे आपको आई एन जी लगा देना है। अब यहाँ पर ये चारों फॉर्म्स जिनके अलग-अलग नाम होते हैं, लाई यहाँ पर प्रेजेंट फॉर्म होगी, ले यहाँ पर पास्ट फॉर्म, लेन यहाँ पर आपकी कहलाएगी पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म, और लाइंग यहाँ पर होगी आई एन जी फॉर्म जिसे हम प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म कहते हैं। इन चारों फॉर्म्स को, इन चारों वर्ड्स को आपको टेंस के अकॉर्डिंग और सेंटेंस के कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग ही यूज करना है।
अब दोस्तों यहाँ पर कुछ डाउट्स की बात कर लेते हैं। जैसा कि आप इस पर्टिकुलर वर्ड यानी कि लाई, इस वर्ब वर्ड को देख रहे हैं जिसकी सेकंड फॉर्म होती है ले, और यही सेम वर्ड हम पहले वाली स्लाइड में पढ़ चुके हैं किन्हीं और अर्थों में। तो सिंपल सी बात है, वर्ड्स में कंफ्यूजन्स आपको तब नहीं होगी जब आपको पता होगा उन वर्ड्स की मीनिंग, ठीक है। साथ ही साथ वे वर्ड्स वर्ब हैं या नहीं, और वर्ब की कितनी फॉर्म्स होती हैं और उन वर्ब्स की जो फॉर्म्स हैं उनकी स्पेलिंग क्या होती है। तो ये सारी बात आपको रिमाइंड करके रखनी है अपने दिमाग में, और सेंटेंस के कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग ही उस वर्ड को, उस पर्टिकुलर वर्ड को आपको यूज कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर यदि आपको कहना है आरामदायक स्थिति में कोई व्यक्ति बैठा हुआ है या लेटा हुआ है, तब आप लाई वर्ड को ही यूज करेंगे। और सेंटेंस यदि सिंपल पास्ट का है तो आप इस लाई वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज करेंगे। सिंपली आपको वहां पर ले यूज करना होगा, लेकिन ध्यान रहे यहां पर ले की मीनिंग अलग होगी। आइए दोस्तों कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं किस तरह से हम लाई वर्ड और इससे रिलेटेड जितनी भी वर्ब्स की फॉर्म्स हैं उन्हें यूज करेंगे। पहला सेंटेंस आपके सामने है, there was a child lying on the ground. यहाँ पर इस सेंटेंस का मतलब है कि एक बच्चा ज़मीन पर आरामदायक स्थिति में बैठा हुआ था या लेटा हुआ था। वेरी सिंपल मीनिंग हमें पता होनी चाहिए कि किस मीनिंग के साथ हमें वर्ड यूज़ करना है, तो हम आसानी से इन वर्ड्स को यूज़ कर सकते हैं और वहाँ पर हम कंफ्यूज भी नहीं होंगे। अब चूंकि हमें कहना था कि बच्चा आरामदायक स्थिति में बैठा हुआ है या लेटा हुआ है, तो जी सिंपली हमने यहाँ पर यूज़ कर दी लाइंग वर्ड, जो कि वर्ब की फोर्थ फॉर्म यानी कि प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म कहलाती है, ठीक है। चलिए देखेंगे एक और sentence, the lion has lain down in the cave, यानी शेर अपनी गुफा में लेट गया है। अब देखिए यहाँ पर हमने लाई वर्ब को लेटने के अर्थ में यूज किया है और लाई वर्ब की यहाँ पर लगी हुई है थर्ड फॉर्म यानी कि पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म, और ये फॉर्म इसलिए लगाई गई है क्योंकि सेंटेंस है आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का। तो इस तरह से टेंसेस के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम लाई वर्ब की ये सारी फॉर्म्स यूज करेंगे जो भी, अ, सेंटेंस का कॉन्टेक्स्ट होगा। तो यहाँ पर हमने यूज किया है लेन, L A I N, ठीक है, जिसका अर्थ है लेटना। तो शेर गुफा में लेट गया है, इस तरह से हमने सेंटेंस में लेन वर्ब का यूज किया है। आई होप आप सभी के समझ में आ गया होगा। आइए देख लेते हैं लाई वर्ब को यूज करते हुए एक और सेंटेंस इस स्लाइड में। तो जी नेक्स्ट सेंटेंस है she likes to lie on her back, यानी वह अपनी पीठ के बल लेटना पसंद करती है।
अब वेरी सिंपल, यहाँ पर हमने आरामदायक स्थिति में बैठने या लेटने इस अर्थ में ही लाई वर्ब का यूज़ किया है। अब यहाँ पर लाई वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ हुई है जो कि टू इन्फिनेटिव के साथ यूज़ की गई है। बहुत ही आसान है, आपको किन्हीं दो वर्ड्स के बीच पे यदि कंफ्यूज नहीं होना है तो उनकी मीनिंग्स आपको याद रखनी होगी और सेंटेंस का कॉन्टेक्स्ट इस पर भी ध्यान देना होगा। ऑब्वियस सी बात है कि हम सेंटेंस में बैक यानी पीठ की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम लेटने की ही बात कर रहे हैं। तो इस तरह से मीनिंग्स को याद रख के आप किन्हीं दो वर्ड्स के बीच में बिल्कुल भी कंफ्यूज कभी नहीं होंगे। सो आई होप दोस्तों आप सभी को समझ में आ गया होगा कि लाई यानी कि एल आई ई इस वर्ड को हम आरामदायक स्थिति में बैठना या लेटना इस अर्थ में भी यूज़ करते हैं, जिसकी यहाँ पर केवल एक ही मीनिंग है, ठीक है। और इसकी चार फॉर्म्स हो जाती हैं, लाई, ले, लेन और लाइंग। ये हमेशा आपको याद रखना है, इसे आप अपने माइंड में एकदम सेट कर लीजिए तो कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे। चलिए अब इसी सेम वर्ड और सेम स्पेलिंग के साथ हम देखते हैं इसे एक और अर्थ में नेक्स्ट स्लाइड में। तो चलिए दोस्तों अब इसी सेम वर्ड को फिर से देखते हैं एक अलग अर्थ में। जी हाँ, लाई, एल आई ई, ये जो वर्ड है इसकी एक और मीनिंग होती है और वो है नॉट टेलिंग ट्रुथ यानी झूठ बोलना। अब आपको यदि किसी सेंटेंस में ये कहना है कि कोई व्यक्ति झूठ बोलता है तो आप लाई वर्ड का यूज़ कर सकते हैं डिफरेंट मीनिंग में, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि लाई जो वर्ड है इसे एक वर्ब की तरह ही यूज़ किया जाता है और इसकी भी फोर फॉर्म्स होती हैं, लेकिन यहाँ पर इसकी जो फोर फॉर्म्स होती हैं उनमें स्पेलिंग में कुछ चेंजेस आ गए हैं। ये पिछले वाले लाई वर्ड से थोड़ा अलग है। अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो फर्स्ट फॉर्म है वो है लाई। याद रहे पर्सन्स के अकॉर्डिंग एस और ई एस लगाया जाता है जब हम इसे सेंटेंस में यूज़ करते हैं। उसके बाद है Lied, यहाँ पर स्पेलिंग चेंज है एल आई ई डी। आपको यहाँ पर याद रखना है कि जब आपको झूठ बोलना इस अर्थ में लाई वर्ड यूज़ करना है तो इसकी सेकंड फॉर्म यूज़ होगी L I E D. Third form होती है सेम स्पेलिंग के साथ lied L I E D और fourth form lying L Y I N G. तो जिस तरह से लाई आपकी हो गई प्रेजेंट फॉर्म, Lied आपकी हो गई पास्ट फॉर्म, फिर से Lied आपकी हो गई पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म और लाइंग आपकी हो गई प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म। ये चारों फॉर्म्स हैं जिन्हें आप यूज़ करेंगे झूठ बोलना इस अर्थ में टेंसेस के अकॉर्डिंग। चलिए अब देख लेते हैं किस तरह से हम लाई वर्ब की इन चारों फॉर्म्स का यूज सेंटेंस में करेंगे। तो जी एग्जाम्पल्स में पहला सेंटेंस है हर सिस्टर ऑलवेज लाइज।
उसकी बहन हमेशा झूठ बोलती है। यहाँ पर हमने लाई इस वर्ड का यूज़ किया है जो कि एक वर्ब है। अब चूँकि सेंटेंस आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट का है और हमें पता है कि वर्ब की फॉर्म्स के साथ पर्सन के अकॉर्डिंग एस और ई एस लगाया जाता है वर्ब में, मेन वर्ब में। तो जी यहाँ पर इस सेंटेंस में मेन वर्ब है लाई, यानी कि झूठ बोलना, इसीलिए हमने यहाँ पर एस इसके आगे बढ़ा दिया है क्योंकि हर सिस्टर यहाँ पर सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट है। तो ये तो बात रही टेंसेस की। अगर आपने टेंसेस के रूल्स पढ़े होंगे तो आपको पूरा पता होगा, ठीक है। और यदि अभी तक आपने टेंसेस को अच्छे से नहीं पढ़ा है तो आप मेरे चैनल पर जाकर ऑल टेंसेस का रिव्यू ले सकते हैं, वहाँ से आप समझ सकते हैं। चलिए अब देखेंगे नेक्स्ट सेंटेंस। तो जी सेकंड सेंटेंस है, Deepika was lying when she came late to home, यानी दीपिका झूठ बोल रही थी जब वो घर देर से आई। अब यहाँ पर फिर से हमने लाई वर्ड की प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म यूज़ की है जो कि है लाइंग। तो ऑब्वियसली झूठ बोलने के अर्थ में हमने यहाँ पर इस लाइंग वर्ड को यूज़ किया है। और आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, अगर सेंटेंस का कॉन्टेक्स्ट देखा जाए तो हम यहाँ पर लेटने की बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि यहाँ पर झूठ बोलने की बात कर रहे हैं। अब ये आप पर डिपेंड करता है कि आप किस मीनिंग का प्रयोग कर रहे हैं, किस अर्थ का प्रयोग कर रहे हैं, तब आप वहाँ पर लाइंग वर्ड का यूज़ करेंगे। दोनों का प्रोनाउंसिएशन सेम होता है। यदि आपको कहना है कि कोई व्यक्ति लेटा हुआ है तब भी आप लाइंग वर्ड का यूज़ करेंगे, अर्थ बदल जाएगा। लेकिन यदि आपको वो कहना है कि कोई व्यक्ति झूठ बोल रहा है तब भी सेम पॉइंट पे आप लाइंग वर्ड का ही यूज़ करेंगे। मीनिंग का फ़र्क हो जाएगा और सेंटेंस के कॉन्टेक्स्ट का फ़र्क हो जाएगा। सो आई होप दोस्तों यहाँ पर आपको ये सेकेंड सेंटेंस समझ में आ गया होगा, जहाँ पर हमने लाई यानी कि झूठ बोलना इस अर्थ में लाई की ही फोर्थ फॉर्म का यूज़ किया है जो कि है लाइंग। आइए अब देख लेते हैं इस वीडियो का लास्ट सेंटेंस जिसमें फिर से हमने लाई इस वर्ब की एक नेक्स्ट फॉर्म का यूज़ किया है। तो जी सेंटेंस कुछ इस तरह से है, she lied to me that she never met Rahul. इसका मतलब है कि उसने मुझसे झूठ बोला कि वह राहुल से कभी नहीं मिली। अब देखिए फिर से हमने झूठ बोलने के अर्थ में ही लाई वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज किया है जो कि है Lied. स्पेलिंग है एल आई ई डी। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर हम लेट की बात नहीं कर रहे हैं। लेट यानी कि लेटा हुआ या बैठा हुआ, जिसकी स्पेलिंग होती है एल ए आई डी। तो दोनों ही वर्ड्स स्पेलिंग में अलग हैं, मीनिंग में भी अलग हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कोई कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर जो वर्ड मैंने इस लास्ट सेंटेंस में यूज़ किया है वो लाई वर्ब, जिसका अर्थ होता है झूठ बोलना, की सेकेंड फॉर्म के रूप में किया है जो कि है Lied.
सो आई होप दोस्तों आप सभी को समझ में आ गया होगा कि हम सेम वर्ड लाई का यूज़ दो अर्थों में कर सकते हैं और जब इन्हें अलग अलग अर्थों में यूज़ किया जाता है तो एज अ वर्ब जब इन्हें सेंटेंस में हम यूज़ करते हैं तो इनकी स्पेलिंग्स चेंज हो जाती हैं जब हम इनकी वर्ब फॉर्म्स को चेंज करते हैं। ठीक है, तो आपको इनकी वर्ब फॉर्म्स पर ध्यान देना है और सेंटेंस के कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग ही आपको वहाँ पर इन दोनों वर्ड्स को यूज़ करना है इनकी चारों फॉर्म्स के साथ। तो जी उम्मीद करती हूँ आप सभी को ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। यहीं पर वीडियो को वाइंड अप करती हूँ, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए and thanks for watching my channel and subscribe. Bye bye.